ताइवान में बुधवार को 7.5 तीव्रता का भूकंप आया। इसके झटके जापान और फिलीपींस तक महसूस किए गए। ताइवान के फायर डिपार्टमेंट के मुताबिक एक व्यक्ति की मौत हुई है, 50 घायल हैं। मौसम विभाग के मुताबिक भूकंप ईस्ट ताइवान के हुलियन शहर में आया। इसका केंद्र धरती से 34 किलोमीटर नीचे था। भारतीय समय के मुताबिक सुबह साढ़े पांच बजे भूकंप के झटके महसूस किए गए। कई इमारतें जमींदोज हो गई, लैंडस्लाइड भी हुए हैं। इसके साथ ही जापान और फिलीपींस ने सुनामी का अलर्ट जारी किया है। जापान के मौसम विभाग ने समुद्र में तीन मीटर यानी करीब 10 फीट तक की लहरें उठने का अनुमान जताया। जापान ने भी सुनामी का अलर्ट जारी किया था, बाद में इसे हटा दिया गया। बताया जा रहा है कि ताइवान में 25 साल में आने वाला सबसे तेज तीव्रता वाला भूकंप है। इसके पहले 1999 में 7.6 तीव्रता का भूकंप आया था, तब 2000 से ज्यादा लोगों की मौत हुई थी।